है अलो दोस्तों में वेलकम तो और निव वीडियो आज की इस वीडियो में दिखाऊंगा कि हमारे गिटार को एकॉस्तिक हो या इलेक्ट्रिक उसको कम्पीटर के साथ करने करके हम लोग कैसे प्ले कर सकते हैं और उसको रेकॉर्ड कैसे कर सकते हैं अभी बहुत लोगों कि इस वीडियो में वही मैं आपको दिखाऊंगा कि हमें कोई भी एम्प्लिफायर या फिल कोई भी डिजिटल प्रोसेसर की जरूरत नहीं हमारा जो कम्पीटर है या लेप्टॉप है उसमें ही हम अपने गिटार को कनेक्ट कर सकते हैं और वहां पे हम लोग बना भी सकते ह हैं वहां में अर्म और वह पर अल्लेडी अवैलेबल भी होते हैं जो ले स्टार टो दोस्तों गिटार को आमारे कॉम्पीटर क साथ कनेक करने के लिए आपका जो एक गमक्तार है वह पहले आप देख लीजिए कि वह गुटार है कि नहीं ट्यक्ष टीलिच नेफ टरौनाघ इस तरह का इस पोजिशन में यह होता है यह क्या करता है आपके गिटार के सांड को एंप्लिफाइ करेगा और इससे ही आप डिजिटली अपने सांड को कम्पुटर में आप डाल सकते हैं तो आप जब भी गिटार खरीदे तो आप देख लीजे कि इस तरह का एक जैक कभी- को कनेक्ट भी कर सकते हैं एक पीकप खरीद के वह ज्यादा मेहंगा नहीं आता है 1500 का आएगा उस पीकप को आपको यहां पर इस सांड होल में फिक्स करना रहता है उसके बाद उसका भी ओपिनिंग होता है वह सब दुकान वाले करके देंगे तो वैसे भी आप इंस्टॉल हम लोग यह वाला वाय लगाएंगे यह वाला यह 3.5 mm जो हम लोग मोबाइल में यूश करते हैं उसका बरा वाला वर्जन है वान बैफोर्ट बोलते हैं इसको यह वाला हम लोग यहां पर अटेज करेंगे इस तरह से तो चलिए अभी मैं दिखाता हूं कि इस गीटार को य अब भी मेरे पास जो साउंड कार्ड या ओडियो इंटरफेस है वह है यह यह आपको दिख रहा है यह बैरिंगर कंपनी का यू यूफोरिया यू एम टू यह कुछ चार या पाथ हजार रुपे में आता है और यह सबसे सस्ता ओडियो इंटरफेस है इसके ऊपर कही मतलब और मिलते हैं आठ हजार बारा हजार या फिर बीस हजार तक कोई लिमिट नहीं है जितना फीचर्स होगा उतना प्राइज भी बरेगा लेकिन जेनरल यूज के लिए यह बहुत ही अच्छा रहता है कम प्राइज में तो अभी दिखाता हूं कि हम हमारे गीटार को इसके अभी मैं दूसरे वाले में आपको लगा के दिखाता हूं यह बस यहां पैसे लग जाएगा और यह जो है इसका यह वाल्यूम कंट्रोल है या फिर गेन कंट्रोल है और दूसरा सिरा तो गीटार में लगेगा उसके बाद जब आप प्ले करेंगे तो आपको शूरू हो जा या कि हमारे साउंड कार्ड में लगेगा उसके बाद आपका गीटार का साउंड वहां पे आना शुरू हो जाएगा लेकिन इसमें एक प्रॉब्लम है कि जब आप डाइरेक्ली इसे इंपुट करेंगे तो साउंड बहुत ही कम आएगा तो इसके लिए आपको म्यूजिक ज साउंड बहुत हैं इस आप साउंड का मैं निपूलेट कर सकते हैं या पिर इसको को चेंज कर सकते हैं वहां पिर आपना खुद का साउंड भी बना सकते हैं तो वह चीज मैं आपको मेरे नेक्स्ट वीडियो में दिखाऊंगा और अभी बात करते हैं 2nd best way 2nd best way जो है आपके laptop या computer के पीछे आपका headphone jack होता है आपके screen में show रहा होगा photo तो उसमें जैसे PC जो PC होता है उसमें आपको 3 jack मिलते हैं एक है green color का होता है हमारा headphone jack एक है pink color का होता है mic jack और एक है blue color का जो होता है line in तो उस लाइन में हमको हमारा गीटार का केबल घुसान आए एक तो यह इसके पीछे लग जाएगा इस तरह से और दूसरा वाला जो पार्ट है अभी आप लोग सोचेंगे कि यह बरावाला उसमें कैसे जाएगा तो उसके लिए कनेक्टर आता है यह बरे से छोटा करने वाला तो आप खरीद लीजिए कुछ सो देर्शो रुपया का मिलेगा फिर लाइन में आप कनेक्ट कीजिए आपका गीटार आपके कम्पीटर के साथ कनेक्ट हो जाएगा फिर कोई सॉफ्ट्वेर यूस करके आप अमने गीटार को वहां पर बजा सकते हैं सॉफ्ट्वेर तो ब जो एक हैटफोन में जाएगा और तीन ऐसे बाहर आएगा तो उस तरह के चीज को स्प्लिटर बोलते हैं तो वह स्प्लिटर आपको खरीदना परेगा फिर एक और हुए है जिसमें दो तो रहता है कि माइक और हैटफोन का रहेगा उस माइक वाले में साउंड कार्ड आपक आपके लेप्टॉप में वह वाला काम करेगा लेकिन मैं आपको प्रिफर करता हूं कि आपको अगर यह करना है तो आप वह एक सस्ता वाला ओडियो इंटरफेस ही खरीद लिए यह सब कनेक्शन में आपका वही फिर गीटार का क्वालिटी आपका लो होता जाएगा तो दो आपको माइक को यहां पर इस पोजिशन में रखिए इस तरह से फिर आपका साउंड जब आप बजाएंगे तो डायरेक्ली सॉफ्ट्वेर में वह रेकॉर्ड हो जाएगा वह भी अच्छा हुए है दोस्तों उसे क्या है नेक्चरल साउंड रेकॉर्ड होता है तो दोस्तो की मनदद से गीटार और आधियो इंटरफेस को कनेक करें और अधियो इंटरफेस तो कंप्रीटर के साथ यूएजब्य से कनेक्ट होता है फिर उस तर सी आप बजा सकते है रेकॉर्ड कर सकते हैं दूसरा जो है कि आधियो इंटरफेस नहीं करीदनेगा तो उसके लिए आपको बताया और जो थर्ड हुए मैंने आपको बताया है कि एक माइक की मदद से हमारे गिटार के सांड को कम्पूटर में रेकॉर्ड करने के लिए लेकिन उसमें सीव आपका रेकॉर्ड होगा उसमें हम लोग कोई सांड को मैनिपूलेट नहीं कर सकते हैं तो अभी लास्ट में मैं बस आपको दिखा रहा हूं एक वाइट शॉट लेके कि कैसे में अपने गिटार को मेरे कम्पूटर के साथ कनेक करूंगा और फिर प्ली करके आपको थोड़ा सा दिखाता हूं होप यह वीडियो आपको अच्छा लोगा होगा थेंक यू सो मुच क्यों का तर रहां सौब ह puntos3 का लएट अपको खोड़ा सा। तो दोस्तों यह देखी इस सॉफ्टर की मनद से कैसे हमने अलग-अलग साउंड बजा रहे हैं तो यह सॉफ्टर तो बिल्कुल इंपोर्टेंट है हमारे गिटार को कम्पीटर का साथ कनेक करके बजाने के लिए अधर्वाइस फिर एक ही साउंड आएगा वह भी बहुत कम आएगा कर में, अलग-आएगा वह भी बजाताए वह भी बेओाने का साउंड आएगा वह भी बजा एक और एक ही साउंड एक ही साउंड यह भी बहुत करके बजार को कम्पीन है तो दोस्तो यही था आज का वीडियो ओप यह वीडियो आपको अच्छा लगा अगर अच्छा लगा हो तो लाइक और कमेंट जरूर कीजिए और मेरे चैनल का अगर सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कीजिए इसकी मुझे बहुत जरूरत है अगर आप लोग